देखिए, अभी की जो बोर्ड EXAMS आ रही है या एक महीने बाद जिन बच्चों की परीक्षा आएगी, तो उसमें एक चीज़ तो खास ध्यान रखने लायक है कि ज़्यादातर लोगों को ये नहीं पता है कि what is the difference between revision and recalling practice. सामान्य भाषा में, सामान्य व्यवहार में हर टीचर, भले ही उद्देश्य अच्छा है उसका, लेकिन उसके ज्ञान के अनुसार यही तो कहता है कि रिवीजन जितना ज़्यादा करोगे उतना ज़्यादा फायदा होगा। तो बात तो सही है, हम भी बड़े रिवीजन करके ही हुए, लेकिन एक हमेशा चिंता रहती है बच्चों को, कितना भी रिवीजन कर ले तो उसके अंदर एक डर बता रहता है। आप बच्चों को पूछ लो कि भाई कैसी प्रिपरेशन है, अब उसने तीन बार रिवीजन कर लिया है, लेकिन वो कहेगा पता नहीं एग्जाम में याद आएगा तो समझ में आएगा, तब जाके आएगा। अब हम चाहते हैं, पेरेंट्स चाहते हैं कि पहले से कॉन्फिडेंस हो। अब वो कॉन्फिडेंस की भी परिभाषा पता नहीं है, अब हम बाद में चर्चा कर लेंगे उसकी, लेकिन उसको कॉन्फिडेंस आ नहीं पाता है बच्चे को। वो मेहनत कर रहा है लेकिन एक नर्वसनेस बनी हुई है, एक डर बना हुआ है कि what happen I don't know, क्योंकि एग्जाम में हम भूल जाते हैं ना, अभी हमें कितना भी याद आ रहा हो। तो रिवीजन क्या है और रिकॉलिंग क्या है, ये डिफरेंस एक्चुअली टीचर्स को भी समझना चाहिए, पेरेंट्स को भी, और स्पेशली खास करके उन बच्चों को, उन विद्यार्थियों को कि जो अभी प्रिपरेशन कर रहे हैं। देखिए, रिवीजन एक्चुअली उसकी स्पेल कैसे होती है, R E V I S I O N. Re मतलब यहां वो, उसका मतलब यहां होता है री मतलब फिर से, वंस अगेन, विजन मतलब देखना। यहां अपन कर रहे थे रीडिंग, यानी आपने जो प्रिपेयर्ड किया है उसे आप एक बार फिर से पढ़ लो, जो आपने पहले भी किया हुआ है। अब यहां टेक्निकली समझो कि जब आप पढ़ते हो तो वो इंफॉर्मेशन को आप दिमाग के अंदर डालते हो, इनपुट प्रोसेस है वो, input process of our mind. आप इंफॉर्मेशन को आपने डाला, देखकर, सुनकर, बोलकर, वो आपने अंदर डाला। अब आप वही प्रोसेस फिर से कर रहे हो। कौन सी प्रोसेस? रिवीजन के माध्यम से input process, installing the information in your mind. लेकिन एग्जाम के तीन घंटों में आपके दिमाग को कौन सी प्रक्रिया करनी होती है, आप मुझे बताओ। एग्जाम के तीन घंटों के अंदर आपके दिमाग को उस इंफॉर्मेशन को दिमाग से बाहर निकालना है, आउटपुट प्रोसेस करनी है, जिसे हम टेक्निकली कहेंगे रिकॉलिंग। उस इंफॉर्मेशन को रिटेन करना है।
और आप प्रैक्टिस किस चीज की कर रहे हो एग्जाम के पहले? उस इंफॉर्मेशन को बार-बार अंदर डालना, क्योंकि आप बार-बार अंदर डालते हो तो वो स्वाभाविक तौर पर वो इंफॉर्मेशन पक्की होगी। There are importance and advantages of inputting, input process, installing, revision, लेकिन आपने वो अल्टीमेटली किया है इनपुट, आपने आउटपुट की प्रैक्टिस करी नहीं। आप इनपुट 10 बार करने के बाद पहली बार आउटपुट कब करते हो, यानी इंफॉर्मेशन को रिकॉल कब करते हो? जब एग्जाम के वो समय आता है, 3 घंटे के अंदर सामने क्वेश्चन पेपर में आपने क्वेश्चन लिखा, तब व्यवस्थाएं पूरी बदली हुई थी आपके घर पर। जब आप इंफॉर्मेशन को रिवाइज कर रहे थे तब आपकी अवस्था अलग थी, अब आपकी अवस्था अलग है। और अब आपका इंफॉर्मेशन, आप एकदम से दिमाग को नया टास्क दे रहे हो कि अब रिवीजन नहीं होगा, अब आप रिटेन करो, रिकॉल करो इंफॉर्मेशन को, बाहर फेंको, जिसकी प्रैक्टिस आपने करी नहीं है। तो लकीली क्योंकि रिवीजन का अपना एक इंपॉर्टेंस है तो आपको ज्यादातर इंफॉर्मेशन आ जाती है, लेकिन ऐसा भी होता है कि भाई आपका इंफॉर्मेशन बाहर नहीं आया तो आप इसे कहते हो हम भूल गए, क्योंकि आपने प्रैक्टिस ही नहीं की ना। तो यहां बच्चे समझ जाएं, पेरेंट्स समझ जाएं कि जब आप एग्जाम के पहले प्रिपरेशन कर रहे हो तो रिवीजन के साथ रिकॉलिंग की प्रोसेस <clears throat> बहुत आवश्यक होती है और यह मैंडेटरी प्रोसेस है। आप जब एग्जाम के पहले प्रिपरेशन कर रहे हो तब आप देख लो आपने जितना क्वेश्चन प्रिपेयर किया है, आप एग्जाम की ही तरह एक क्वेश्चन पढ़ो और उसका आंसर बिना देखे आप रिकॉल करने की कोशिश करो। आपके दिमाग को बताओ मुझे रिकॉल करना है, एग्जाम ही होती तो आप क्या करते। अब जब आप रिकॉल करेंगे तब जाके आपको पता लगेगा, हाँ ये वाला आंसर मुझे बराबर रिकॉल हो रहा है, हाँ ये वाला आंसर एकदम परफेक्ट हो रहा है, इस वाले आंसर में ये बीच वाले दो पॉइंट्स मिस हो रहे हैं। आप कहां से मिस कर रहे हो, आप कहां से भूल रहे हो, आपकी लेकिंग कहां है, वो आपको उसी वक्त एग्जाम के पहले पता लगेगी। कौन सा क्वेश्चन आपको रिटेन हो रहा है, रिकॉल हो रहा है, और कौन सा आंसर आपको रिकॉल नहीं हो रहा है, वो बिफोर द एग्जाम आपको पता होगा। अब अगर सारी आपकी प्रिपरेशन को आपने एग्जाम से पहले रिकॉलिंग के साथ प्रैक्टिस की होगी और आप किसी बच्चे को पूछोगे कि भाई आपका क्या अनुमान है, कैसा जाएगा EXAMS, तो वो बच्चा कह पाएगा कि देखिए अभी की अवस्था में मुझे 90% या 80% या 70% रिकॉल हो रहा है, दैट मींस मैं वहां 70% तो मेरी प्रिपरेशन में से लिख दूंगा, I am confident. सो अब आएगा कॉन्फिडेंट उसको, क्योंकि उसने वो कार्य कर लिया, चेक कर लिया। और रिवीजन में यही होता है कि वो चेक नहीं करता है, वो सिर्फ मेहनत कर रहा है, वो सिर्फ टाइम कंज्यूम कर रहा है और उसको लग रहा है मैं इतना टाइम कंज्यूम कर रहा हूं फिर भी मुझे एग्जाम में धोखा हो रहा है।
तो आपको रिवीजन के साथ साथ हर एक स्टूडेंट्स को रिकॉलिंग की भी प्रैक्टिस करनी चाहिए। सिंस 2001, आज 22 साल हो गए मुझे ये सब्जेक्ट्स को पढ़ाते, transformative learning system and mechanism of our memory process. तो उसमें ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए याद रखना है और एग्जाम में रिकॉल करना है तो आपकी प्रैक्टिस रिकॉलिंग की होनी चाहिए रिवीजन के साथ साथ। सिर्फ रिवीजन मदद कर सकता है लेकिन श्योरिटी नहीं।